Hello everyone, welcome to our YouTube channel Technical Society. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो यार आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि how to fix Chrome not open problem या क्रोम नॉट वर्किंग। अगर आपके पीसी या लैपटॉप में सेम प्रॉब्लम है, क्रोम सही से काम नहीं कर रहा या आप क्रोम वाले आइकन के ऊपर जैसे क्लिक कर रहे हैं तो आपका जो क्रोम है वो ओपन नहीं हो रहा, ठीक है। हाँ, तो अगर ऐसा मान लीजिए ये मेरा क्रोम वाला आइकन है, ठीक है, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका क्रोम ओपन नहीं हो रहा। अगर ये प्रॉब्लम है तो इसे आप कैसे सही कर सकते हैं वही देखने वाले हैं आज के वीडियो में। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हम वीडियो बनाते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने सर्च बार में आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे टास्क मैनेजर सर्च करना है। उसके बाद अपने टास्क मैनेजर को आपको खोल लेना है। देन उसके बाद आपको डिटेल्स में आना है। डिटेल्स में आने के बाद आपको यहाँ पे chrome dot E X E file मिलेगा। तो पहले वाले के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे आना है और एंड प्रोसेस ट्री के ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। और उसके बाद आपको एंड प्रोसेस ट्री के ऊपर ऐसे क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से बाहर आ जाना है, ठीक है। तो इतना करने के बाद आपको देखना है कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व आउट हुआ या नहीं हुआ। अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व आउट नहीं हुआ तो हम नेक्स्ट स्टेप पे जाने वाले हैं। तो कभी-कभी ये भी हो सकता है कि आपके टास्क मैनेजर में chrome dot E X E file ना मिले तो आपको परेशान नहीं होना है, ठीक है। तो ये स्टेप को आपको स्किप कर देना है। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट स्टेप पे। तो आपको क्या करना है, अपने यहाँ पे सर्च बार में आना है, ठीक है। आपको यहाँ पे सर्च करना है CMD, ठीक है। उसके बाद इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है, रन एज एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इसे अलाउ कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है sfc, ठीक है। उसके बाद बैक स्लैश, ठीक है, S C A double N O W, ठीक है। उसके बाद आपको इसे एंटर क्लिक करना है, ठीक है। ये जो कमांड है ये मैं आपको ड-, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां से आप कॉपी भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे अभी 1% हुआ है कंप्लीट, तो ये 100% होने में काफी टाइम लेगा। तब तक इसे मैं यहाँ पे मिनिमाइज कर देता हूँ कि ये बैकग्राउंड में चलता रहेगा, ठीक है। तो इससे भी हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व आउट हो सकता है। लेकिन अब हम चलते हैं अपने तीसरे स्टेप पे। तो चलिए अब हम देखते हैं अपना तीसरा स्टेप की हम क्या करने वाले हैं। तो आपको अपने क्रोम वाले ब्राउजर के ऊपर ऐसे जो क्रो-, क्रोम का आइकन है इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे प्रॉपर्टीज का एक ऑप्शन मिलेगा, प्रॉपर्टीज के ऊपर आपको क्लिक करना है। प्रॉपर्टीज के ऊपर आपको क्लिक करने के बाद आपको ओपन फाइल लोकेशन का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे जो क्रोम है ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे रीनेम के ऊपर आपको क्लिक करना है। रीनेम के ऊपर आपको क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्रोम लिखा हुआ है, तो आपको यहाँ पे क्रोम न्यू ऐसे कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको इसे क्रोम न्यू कर देना है, चेंज कर देना है, ठीक है। उसके बाद इसके बाद आपको इसके ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको क्रिएट शॉर्टकट का एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे यस कर लेना है, ठीक है। यस करने के बाद आपको यहाँ से बाहर आ जाना है। जैसे आप यहाँ से बाहर आएंगे तो आपको एक यहाँ पे आइकन मिल जाएगा क्रोम न्यू शॉर्टकट, ठीक है। तो इसको आपको पुराने वाले को क्या करना है, डिलीट कर लेना है, ठीक है। अब इसको आप ओपन करेंगे तो ये बहुत ही ईजिली आपका ओपन हो जाएगा, ठीक है। और आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व आउट हो जाएगा। अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व आउट नहीं होता है तो आपको हमारे चौथे स्टेप पे जाना पड़ेगा। तो चौथा स्टेप क्या है कि आपको अपने सर्च बार में आना है। सर्च बार में आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है परसेंट परसेंट लोकल और फिर उसके बाद लोकल लिखने के बाद आपको ऐप लिखना है, फिर डाटा लिखना है और फिर आपको यहाँ पे एक परसेंट लगा देना है, ठीक है। और उसके बाद आपको एंटर क्लिक करना है। ये करने के बाद आपको ये नीचे आना है, ठीक है। तो आपको एक गूगल का फाइल यहाँ पे मिलेगा, इसके ऊपर आपको डबल टैप करना है। डबल टैप करने के बाद आपको chrome का फाइल मिलेगा, इसके ऊपर भी आपको डबल टैप करना है। फिर उसके बाद यूजर डाटा का आपको फाइल मिलेगा, तो इसके ऊपर भी आपको डबल टैप करना है। देन उसके बाद आप यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको एक डिफॉल्ट का फोल्डर मिलेगा, ठीक है। तो डिफॉल्ट का जो फोल्डर मिलेगा इसको आपको क्या कर लेना है, कॉपी कर लेना है, ठीक है। कॉपी करके आपको कहीं पे भी ले जाके इसे पेस्ट कर लेना है, ठीक है। हम या हम बैकअप के लिए इसे पहले हमने क्या कर लिया, इसे कॉपी करके रख लिया, ठीक है। तो आपको कॉपी करके यहाँ पे कहीं पे भी अपने लैपटॉप में रख लेना है, ताकि इन फ्यूचर अगर कोई प्रॉब्लम आए तो ये फाइल हमारे पास सेव रहे। उसके बाद आपको क्या करना है, मान लीजिए आप कॉपी कर लीजिएगा, ठीक है। मैं अभी कॉपी नहीं कर रहा, तो आपको कॉपी करके कहीं पर रख लेना है। देन उसके बाद आपको क्या करना है, फिर से वही पोजीशन पे आ जाना है, ठीक है। जहां पे हम थे वहीं पे आपको आ जाना है। तो हम फिर से वहीं पे आ गए। तो वहीं पे आने के बाद आपको क्या करना है, इसके ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके आपको इसे डिलीट कर देना है, ठीक है। और डिलीट करके आपको क्या करना है, आपको बाहर आ जाना है। और फिर जाके अपने chrome को खोलेंगे तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व आउट हो गया होगा। अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व आउट नहीं हुआ तो अब क्या करना पड़ेगा, लास्ट ऑप्शन ये है कि अपने chrome को री इंस्टॉल करिए। आप री इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं, तो आप री इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से और बहुत ही अच्छे से, तो वो हम देखने वाले हैं। तो आपको फिर से अपने सर्च बार में आना है, ठीक है। आपको यहाँ पे लिखना है ऐप, ठीक है, W I Z dot C P L, ठीक है। आपको ये लिखना है और आपको एंटर क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप एंटर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा google chrome, ठीक है। तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा google chrome, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। देन उसके बाद आपको अनइंस्टॉल के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको अनइंस्टॉल के ऊपर क्लिक करने के बाद जो आपका google chrome है वो अनइंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे यस कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से बाहर आ जाना है। तो अनइंस्टॉल करने के बाद आपको क्या करना है, अपने सर्च बार में फिर से आना है। आपको यहाँ पे सर्च करना है परसेंटेज लोकल, लोकल ऐप, आपको लो, लोकल ऐप डाटा, ठीक है, और फिर से आपको परसेंटेज, ठीक है, इसे आपको सर्च कर लेना है। ये सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आना है, ठीक है, आपको गूगल में आना है, ठीक है। यहाँ पे आपको गूगल मिला तो इसके ऊपर आपको डबल टैप करना है। डबल टैप करने के बाद आपको chrome वाली फाइल मिलेगी, इसको क्या करना है, आपको डिलीट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसे डिलीट कर दिया, ठीक है। आप इसे डिलीट कर लीजिए, ये थोड़ा सा टाइम लेगा, ठीक है। तो आपको इसे डिलीट कर लेना है। मैं, मैं अभी इसे बंद कर देता हूँ, ठीक है। तो ये डिलीट करने के बाद आपको क्या करना है, अपने दूसरे ब्राउजर को खोल लेना है, जैसे माइक्रोसॉफ्ट एज को खोल लेना है। यहाँ पे लिखना है डाउनलोड chrome, ठीक है, डाउनलोड chrome लिखना है। उसके बाद आपको एंटर क्लिक करना है और आप यहाँ से जाके अपने chrome को डाउनलोड कर सकते हैं और जो आपका नया chrome आएगा वो आपका बहुत ही अच्छे से काम करेगा। तो आई होप ये पूरी वीडियो देखने के बाद जो आपकी प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व आउट हो गई होगी। अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व आउट हो गई होगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.